मैं कुछ बातें सामने रख रहा हूं, मुझे नहीं मालूम मैं उनको पूरी तरह समझा सकता हूं या नहीं, पर अगर आप में ज़रा भी अंतर्दृष्टि होगी तो आप संबंध बैठा पाएंगे। दुनिया की आबादी का बहुत बड़ा तबका है जो अब ये कहने में गौरव महसूस करता है कि पदार्थ है और सिर्फ पदार्थ है और पदार्थ के अतिरिक्त कुछ नहीं है। वो अपने आप को आधिकारिक तौर से ऑफिशियली घोषित करते हैं अथीस्ट या एग्नोस्टिक। मुझे नहीं मालूम कि उनमें से कितने लोग समझते भी हैं कि वो क्या कर रहे हैं। मुझे नहीं मालूम उनमें से कितने लोगों को नास्तिकता का वास्तविक अर्थ भी पता है, पर इतना उन्होंने बिल्कुल विश्वास के साथ घोषित कर दिया है कि सिर्फ और सिर्फ मटीरियल है। अगर सिर्फ और सिर्फ मटीरियल है तो किसी भी चीज को सम्मान क्या देना, मटीरियल तो मटीरियल है, मॉलिक्यूल है, चाहे कोई मटीरियल हो। अब कोई भी चीज श्रद्धा और सम्मान की हकदार कहां रही? फिर तो अपना शरीर भी क्या है? मटीरियल, और सामने वाली स्त्री का शरीर भी क्या है? मटीरियल। अब कौन सा सम्मान, कौन सी श्रद्धा? The sacred has gone totally out of the equation. Nothing is sacred. कोई भी चीज अब ऐसी नहीं बची है जिसको हम कह दें ये पवित्र है, इसको छू मत देना। जब कुछ पवित्र नहीं है तो फिर हम हर चीज को गंदा करे जा रहे हैं। कुछ भी पवित्र नहीं है, हम कहते हैं कुछ भी नहीं है जिस पर सवाल नहीं उठाए जा सकते, कुछ भी नहीं है जिस पर जाकर के मल नहीं त्यागा जा सकता अपना। तो वही चल रहा है। भोग की ओर प्रेरित करने वाली ताकतें दिन ब दिन और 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 मजबूत होती जा रही हैं। भोग को रोकने वाली ताकतें बिल्कुल कमजोर होती जा रही हैं। अब तो समय इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन का है ना। ओ यस, अभी look for your happiness in this moment. तो बलात्कारी अब क्यों ना कहे कि बाद में सजा हो चाहे मौत हो, I live in this moment and my own happiness is the greatest goal of my life. जीवन है ही इसीलिए कि अपने सुख की ओर बढ़ो, और वो सुख तुम्हें कब पाना है? इसी पल में। तो इसी पल में सुख पालो, आगे जो होगा देखा जाएगा। आगे की परवाह करना तो मूर्खों का काम है। हम क्यों सोचे कि आगे सजा होगी? ये लो, ये है बलात्कारी का गणित।
मुझे अचंभा होता है, एक टीवी चैनल में लिखा आ रहा था बलात्कार की बेचारी पीड़िता के साथ, उसका नाम लिख के लिखा हुआ था बिटिया। मान लो उसका कुछ नाम है, कुछ भी नाम है, कोई नाम ले लो, काल्पनिक नाम, रेखा। तो वैसे भले ही अगर उसका नाम आता तो कह देते रेखा, पर अब कुछ मामला ऐसा हुआ था कभी तो उसके साथ लिखा आ रहा रेखा बिटिया, रेखा बिटिया के अपराधियों को सजा दो, ऐसा बड़ा बड़ा स्क्रीन में लिखा हुआ आ रहा था, रेखा बिटिया के अपराधियों को सजा दो, ठीक। और उसके तुरंत बाद एक रियलिटी शो चला दिया जिसमें छह साल की लड़की नाच रही है और उसके इर्द गिर्द छह सात पुरुष नाच रहे हैं, और वो गाना क्या है जिस पर वो नाच रही है मुझे ठीक से याद नहीं, पर एक नंबर का कामोत्तेजक गाना, और उस पर छह साल की लड़की को तुम नचा रहे हो। और सबसे ज्यादा दुखद बात, उसी लड़की के माँ-बाप ऑडियंस में बैठ के ताली बजा रहे हैं। और इस न्यूज़ चैनल को समझ में भी नहीं आ रहा कि थोड़ी देर पहले तुम बिटिया बोल रहे थे और अब जो बिटिया है उसको तुम क्या कर रहे हो, अब बलात्कार होगा कि नहीं होगा? जाकर सजा दो ना इस न्यूज़ चैनल को, और जाकर सजा दो उस फिल्म प्रोड्यूसर को जिसकी फिल्म में वो गाना था, और जाकर सजा दो उस अभिनेत्री को जो उस गाने पर अर्धनग्न नाची थी, और जाकर सजा दो उन सब लोगों को जो उस फिल्म का दो दो सौ तीन तीन सौ का टिकट लेके देखने गए थे और उस प्रोड्यूसर की जेब में तीन सौ करोड़ का मुनाफा भरा था। उनको सजा क्यों नहीं दे रहे? हम सजा की मांग करते हैं घर बैठ करके। एक न्यूज चैनल पर सजा की मांग चल रही है, दूसरे न्यूज चैनल पर एक रियलिटी शो चल रहा है जिसमें हद दर्जे की कामलोलुपता दर्शाई जा रही है। आपको ये विरोधाभास दिखाई नहीं देता? फिर आप कहते हो अरे अरे वो लोग बड़े खराब है जो बलात्कार करते हैं। वो लोग निश्चित रूप से बहुत खराब है जो बलात्कार करते हैं, पर पूरी बात करो, उनकी बात कौन करेगा जो पूरे देश में बलात्कार का माहौल बना रहे हैं, और देश में नहीं पूरी दुनिया में, उनकी बात कौन करेगा?
उन फिलोसोफर्स, इंटेलेक्चुअल्स, दार्शनिकों और बुद्धिजीवियों की बात कौन करेगा जिन्होंने हमें समझा दिया है कि खुशी के लिए ही तो जिया जाता है। उन लिबरल्स की बात कौन करेगा जिन्होंने किसी भी चीज को सेक्रेड मानने से मानने से इनकार कर दिया है। उन उद्योगपतियों की कौन बात करेगा जो हजार तरीके के विज्ञापन दे करके हमें भोग की तरफ प्रेरित करते रहते हैं। और भूलिएगा नहीं, अधिकांश विज्ञापनों में एक अर्धनग्न लड़की ही होती है जो आपको भोग के लिए उकसा रही होती है। पुरुषों के रेजर का भी विज्ञापन पूरा नहीं हो सकता जब तक उसमें एक जवान लड़की आकर के अपनी अदाएँ न बिखेरे। पुरुषों के अंतर वस्त्रों का, चड्डी और बनियान का भी विज्ञापन नहीं हो सकता अगर उसमें कोई लड़की नहीं घूम रही। ऐसे विज्ञापनदाताओं को सजा कौन देगा बताओ? और ऐसे विज्ञापनदाता क्या एक के बाद एक श्रृंखलाबद्ध बलात्कारी नहीं पैदा कर रहे? जवाब दो। इंटरनेट फ्री हो गया है, ठीक, निकलो सड़क पर। ये जो सर्वहारा तबका है, मजदूर हो, रिक्शे वाला हो, छोटा किसान हो, सबके हाथ में एंड्रॉइड है और हर फोन पर पॉर्न चल रही है। और पॉर्न माने यही नहीं कि तुमको पॉर्न वेबसाइट पर जाना है। लोग कहते हैं ये पॉर्न वेबसाइट्स बैन होनी चाहिए। पॉर्न वेबसाइट्स बैन कर दोगे, टीवी को कैसे बैन करोगे और फिल्मों को कैसे बैन करोगे? अब ये नहीं हुआ है कि लोग या तो फिल्म देखते हैं या पॉर्न देखते हैं। अब ये हुआ है कि फिल्म ही पॉर्न है, उसको भी बैन कर दो। अखबारों की भी जो वेबसाइट्स हैं उसमें जाकर देखो। अभी एक में था, एक युवती का नाम और उसके आगे लिखा हुआ है these curves of, कुछ भी नाम ले लो उसका, Sneha, these curves of Sneha will make you drool.
Sneha's curves will make you drool. Drool माने जानते हो क्या होता है? लार टपकाना, लार टपकाना। और ये बात एक पॉर्न वेबसाइट नहीं कह रही, ये एक प्रतिष्ठित समाचार पत्र की वेबसाइट बोल रही है कि स्नेहा के उभार देख करके तुम लार टपकाना शुरू कर दोगे। ये समाचार पत्र की हेडलाइन है, ये न्यूज आइटम है। जाके इस समाचार पत्र के मालिक को और इस समाचार पत्र में विज्ञापन देने वालों को क्यों नहीं सजा देते? ये कितने बलात्कारी पैदा कर रहे हैं, कुछ हिसाब है? ये ड्रूल माने क्या होता है? तुमने कैसे लिख दिया? क्या ये महिलाओं का अपमान नहीं है? कहां है हमारा इंटेलिजेंशिया, कहां है हमारे लिबरल्स? कैसे लिख रहे हो Sneha's curves will make you drool? और ये हॉट माने क्या होता है? Which of these babes is the hottest? ये हॉट माने क्या होता है बताओ? हॉट माने यही ना, कामोत्तेजक। किसको देख करके तुम में कामोत्तेजना आ जाती है? जब ये लिखा जाता है तब इनको कोई सजा क्यों नहीं देता? और मैं ये सब इसलिए नहीं बोल रहा हूं क्योंकि मैं हिंदुत्व का पैरोकार हूं या भारतीय संस्कृति का पक्षधर हूं। मुझे एक बात पता है कि अगर आपके मन में बार-बार कचरा भरा जा रहा है तो आप जीवन में कोई सार्थक काम नहीं कर सकते। और बार-बार आपको स्त्री के शरीर को भोगने के लिए लालायित करा जा रहा हो, ये मन में कचरा ही भरने की बात है। मैं बिल्कुल आध्यात्मिक दृष्टि से इनका विरोध कर रहा हूं, न हिंदू बन के कर रहा हूं और न संस्कृति का ध्वजारोहक बन के कर रहा हूं। मैं बहुत सीधे साधे इंसान की तरह पूछ रहा हूं, ये सब जो तुम कर रहे हो इससे तुम बलात्कारियों की ही फसल नहीं पैदा कर रहे तो और क्या कर रहे हो? और ये सब करने वाले जो भी लोग हैं उनको समर्थन देने वाला देश का आम आदमी है। इस आम आदमी को सजा कौन देगा? विज्ञापन दाता जो भी होगा, उस विज्ञापन को देख करके उस उत्पाद को खरीदने वाले तो हम ही है ना, हमें सजा कौन देगा? फिल्म चाहे जिसने बनाई हो, उस फिल्म का धंधा चमकाने वाले तो हम ही है ना, हमें सजा कौन देगा? कितने ही नेता हैं अब जिनकी राजनीति चल ही इस पर रही है कि मारो हिंसा, मारो हिंसा। उनकी बात सुन सुन करके अगर आदमी भी हिंसक हुआ जाता हो तो उन नेताओं को सजा कौन देगा?
और ये कह करके मैं दोहरा रहा हूं, तिहरा रहा हूं, मैं बचाव नहीं कर रहा हूं उनका जो बलात्कार इत्यादि करते हैं, उन्हें सबसे पहले सजा दो, कड़ी से कड़ी सजा दो, पर सिर्फ उनको सजा मत दो। अगर तुम वास्तव में चाहते हो कि ये अपराध रुकें तो समस्या की जड़ तक पहुंचो, समस्या के मूल तक पहुंचो। समस्या का मूल यह है कि बहुत मूर्ख लोगों के हाथ में ताकत है और धन है, और वो इस स्थिति में बैठ गए हैं कि वो सब जनता को प्रभावित कर सकते हैं। मीडिया के कॉलमिस्ट भी वो हैं और मीडिया के ओनर भी वही हैं। इन सब में साझा क्या है? एक चीज, अध्यात्म से इन्हें कोई सरोकार नहीं, सच्चाई की इन्हें कोई तलब नहीं।